सब्सक्राइब करिए Job Index को ताकि आपको गवर्नमेंट रिलेटेड सारी अपडेट्स मिलते रहें। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि indian coast guard एक paramilitary फोर्स है या डिफेंस फोर्स है। आपने इधर उधर सबसे सुना होगा कि कोई कह रहा है indian coast guard को डिफेंस फोर्स है, फोर्थ डिफेंस फोर्स है, या कोई कह रहा है paramilitary फोर्स है। तो इन सारे कंफ्यूजन से आप साइड हटिए और जो मैं बता रहा हूँ उसको ध्यान से सुनिए। Armed force of the union सभी अपने आप को कहते हैं, चाहे वो आर्मी हो या चाहे वो बीएसएफ हो या सीआरपीएफ हो, सारे ही फोर्सेस अपने एक्ट में लिखते हैं, चाहे वो एसएसबी हो या एयरफोर्स हो, तो इससे डिफरेंस नहीं होता। बेसिकली जो डिफरेंस है वह आर्म्ड फोर्स को तीन पार्ट में डिवाइड करा गया है, military, paramilitary and CAPF, central arm police force. अभी इस समय हमारे पास तीन military फोर्सेज हैं, आर्मी, नेवी, एयरफोर्स। इन तीनों को military इसलिए कहा गया है क्योंकि इनके पास heavy weapon system, surveillance system है जो in case of war use करे जाएंगे, और इसीलिए इनको ट्राई सर्विसेज कहते हैं क्योंकि इन तीनों के ही लीडर आगे चलकर या तो प्रेसिडेंट्स गार्ड ऑफ ऑनर देते हैं, एडीसी की ड्यूटी करते हैं और बहुत सारी ऐसे सीक्रेट मिशंस करते हैं जो देश के लिए बेनिफिशियल हो। paramilitary भी यही सारे काम करती है, बट जो military और paramilitary में एक डिफरेंस आता है वह है किस मिनिस्ट्री के अंदर आप काम करते हैं। military अपने आप को रिपोर्ट जो करती है या जो उसका एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल है ministry of defence में है। paramilitary और CAPF ministry of home affairs के अंदर आती है, यानी MHA के अंदर paramilitary और CAPF आती है और military MOD के अंदर आती है। अब ध्यान देने की बात यह है, paramilitary के जो लीडर्स होते हैं वह military ऑफिसर्स होते हैं, यानी असम राइफल में जो जूनियर मोस्ट officer है वह ऊपर जाएगा और वह इसको लीड करेगा, बट ये रिपोर्ट करेगा ministry of home affairs में। वैसे ही स्पेशल फ्रंटियर फोर्स में। और जो CAPF होती है उसके जो लीडर्स जो उसको हेड करते हैं वह UPSC का एग्ज़ाम क्लियर करने के बाद IPS officers होते हैं, यानी जो BSF में सीनियर मोस्ट जो लीडर जिसको हेड करेगा वह एक IPS officer होगा जो MHA को रिपोर्ट करेगा। IPS क्यों होते हैं? क्योंकि जो सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्स है इसका जो रोल है वह नेशन को अपने बॉर्डर्स से सिक्योर करने का है, जैसे BSF, और नेशन को अंदर ही अंदर से बचाने का है, फॉर एग्जांपल CRPF या CISF जहाँ जहाँ आपकी इंस्टॉलेशंस हैं, अच्छे अच्छे इंडस्ट्रियल है, वहाँ वहाँ पे लगा हुआ है। आप मेट्रोज़ में देख लो या आप कोई भी बड़ी बड़ी इंडस्ट्रियल ऑर्गेनाइजेशंस देख लो, जहाँ पर फॉर एग्जांपल एयरपोर्ट देख लो, वहाँ पर CISF के जवान होते हैं। और ITBP आपका और SSB और BSF ये आपके बॉर्डर्स को प्रोटेक्ट करते हैं, जो कि नेशन के home inside home affairs को बचाने के लिए है, तो इसलिए इनको IPS head करते हैं। वैसे ही army, navy, air force outside India भी डील करती है फॉरेन नेशन के साथ, तो it is defence, देश के डिफेंस को बाहर से बचाने के लिए MOD कहा जाता है। तो यह तो हो गया डिफरेंस। अब जो indian coast guard है, ICG, Indian coast guard के जो officer होते हैं, जो जूनियर से सीनियर पे लीड करते हैं, वह indian coast guard के ही officer होते हैं, जो असिस्टेंट कमांडेंट से DG बन जाते हैं। बट ये सारे MHA को रिपोर्ट ना करके ये MOD को रेफर करते हैं, यानी indian coast guard को जो एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल करता है वह ministry of defence करता है और indian coast guard defence के अंदर काम करती है। पर क्योंकि Indian coast guard heavy artillery और वेपन्स का यूज ना करके पीस कीपिंग फोर्स है, इसीलिए indian coast guard को ट्राई सर्विसेज का हिस्सा नहीं दिया गया है। और ट्राई सर्विसेज का हिस्सा ना देना indian coast guard को एक फुल फ्लेज military ऑर्गेनाइजेशन नहीं बनाता है। तो अगर आप कहेंगे कि indian coast guard paramilitary है या military है, तो आप indian coast guard को एक किसी एक में डिफाइन नहीं कर सकते हैं। ना आप paramilitary कह सकते हैं, ना आप military कह सकते हैं। बट हाँ, आप indian coast guard को, क्योंकि indian coast guard के ऑफिसर्स या indian coast guard के जो पर्सनल है उनकी ट्रेनिंग indian नेवी एस्टैब्लिशमेंट्स में होती है और पूरी सेम डिसिप्लिन एक्ट है उनका जैसे नेवी एक्ट है, तो indian coast guard एक military ऑर्गेनाइजेशन की तरह ही काम करती है। बट indian coast guard का बजट डिफेंस के अंदर से नहीं आता और Indian coast guard central government central civil services rules के अकॉर्डिंग एडमिनिस्टर करी जाती है। तो कुछ डिफरेंसेस हैं जिसके कारण indian coast guard को आप फोर्थ military नहीं कह सकते, क्योंकि indian coast guard एक यूनिक आर्म फोर्स है जिसमें आप जैसे देखेंगे military में कभी भी जिनका रिक्रूटमेंट होता है उनको SC ST OBC categories देखकर उनका रिक्रूटमेंट नहीं किया जाता। बट indian coast guard में SC ST OBC का भी रिक्रूटमेंट होता है जैसे किसी सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉय का हो रहा है। military फोर्सेस जो होती हैं उनको military सर्विस पे दिया जाता है, बट indian coast guard को military सर्विस पे नहीं दिया जाता। military फोर्सेस जो होती हैं वह उनके जो सीनियर मोस्ट लीडर्स होते हैं, चाहे वो आर्मी, नेवी, एयरफोर्स को कहें, वह 4 स्टार ऑफिसर्स होते हैं। बट indian coast guard का 4 स्टार रैंक ही नहीं है। indian coast guard इसीलिए ट्राई सर्विसेज का पार्ट नहीं है क्योंकि indian coast guard एक पीस टाइम फोर्स है और एक स्मॉल फोर्स है, और जिसका एक्ट बना तो indian coast guard को आप एक यूनिक आर्म फोर्स कहिए, जो आपकी सबसे छोटी फोर्स है और जो डिफेंस के अंदर ऑपरेट कर रही है, ना कि paramilitary. paramilitary क्यों नहीं कहेंगे indian coast guard को? क्योंकि paramilitary फोर्स वह होती है जो होम अफेयर्स के अंदर, MHA के अंदर रिपोर्ट करती है और उनकी ड्यूटीज़ सिर्फ अंदर से क्या कहते हैं प्रोटेक्ट करने की होती है इंटरनल होम अफेयर्स में। But Indian coast guard smuggling भी पकड़ती है, indian coast guard नारकोटिक्स भी पकड़ती है, indian coast guard कहीं एट सी इंटरनेशनल बॉर्डर्स पे ट्रैफिकिंग हो रही है या कोई चीज़ की तस्करी हो रही है उस सबको भी देखती है। तो indian coast guard को एज आ डिफेंस फोर्स भी एक्ट करना पड़ता है, जो हमारी वास्ट सी लाइन है उसको प्रोटेक्ट करती है। और इसीलिए indian coast guard को आप एक यूनिक आर्म फोर्स बोलिए, क्योंकि उनके पास भी वेपन है और वह एक military फोर्स के इक्विवेलेंट ही काम करती है, बट पीस टाइम पे, वॉर टाइम पे नहीं। वॉर टाइम पे वह नेवी को असिस्ट ज़रूर कर सकती है, क्योंकि उसकी ट्रेनिंग मोस्टली नेवी के इक्विवेलेंट ही उनकी ट्रेनिंग करी जाती है। यहाँ पर देखने की एक और बात है कि indian coast guard को military क्यों नहीं कहेंगे। रैंक स्ट्रक्चर, जो indian coast guard का रैंक स्ट्रक्चर होता है ऑफिसर्स का, वह paramilitary के रैंक स्ट्रक्चर्स के इक्विवेलेंट होता है, असिस्टेंट कमांडेंट से डायरेक्टर जनरल, लेकिन military का रैंक स्ट्रक्चर अलग होता है। तो यह भी एक रीज़न है जिससे आप coastguard को फुल फ्लेज military ऑर्गेनाइजेशन नहीं कहेंगे, बट क्योंकि वह डिफेंस के अंदर काम कर रही है, आप coastguard को paramilitary बिल्कुल नहीं कह सकते, क्योंकि जो रोल indian coast guard कर रही है वो बहुत ही चैलेंजिंग और बहुत ही डिफरेंट रोल है, जो एक CAPF या हमारी असम राइफल जो हमारी ओल्डेस्ट paramilitary है उनके तरह का रोल से बहुत अलग कर रही है। क्योंकि indian coast guard के जो सीनियर लीडर्स हैं, जो उनके ऑफिसर्स हैं, वो IPS IAS officers नहीं हैं, इसलिए आप coastguard को CAPF भी नहीं कहेंगे। I hope इस वीडियो में आपको समझ में आया होगा कि indian coast guard एक defence force है जो ministry of defence के अंदर काम कर रही है और ये एक यूनिक आर्म फोर्स है। अगर आप डिसाइड करके कहना चाह रहे हैं कि जो उनके सेलर्स हैं या सोल्जर्स हैं उनको आप paramilitary फोर्स में रखें तो यह सही नहीं है। हाँ, अगर आप ये कहना चाह रहे हैं उनको military में रखें तो यह भी सही नहीं है, क्योंकि ये उनकी क्रेडिबिलिटी को अफेक्ट करता है। उनका यूनिक रोल है, इसीलिए उनको गवर्नमेंट ने एक यूनिक आर्म फोर्स का दर्जा दिया है, जिससे वह एक पीस टाइम पे अपनी ड्यूटीज़ को अच्छे से निभा रहे हैं। तो I hope ये वीडियो आपको क्लियर हुई होगी कि indian coast guard एक ministry of defence में ऑपरेट करने वाली यूनिक आर्म फोर्स है, जिसको आप ना कि military फोर्स कहेंगे ना कि paramilitary फोर्स कहेंगे, बट हाँ, Indian coast guard is a unique arm force of the country.
अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिए, साथ ही साथ कमेंट करके अपने सुझाव दीजिए। इस चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि आपको regular updates regarding government jobs या coastguard मिलते रहें।